हेलो दोस्तो आज की वीडियो में बात करेंगे होंडा SP 125 के न्यू मॉडल के बारे में जो की काफी जल्दी इंडिया में लॉंच होने वाली है और इसमें क्या-क्या चेंजिस होंगे क्या-क्या न्यू अबडेट्स इसमें देखने को मिलेंगे ये सारी डिटेल आपको इस व जोटी लुक और ज्यादा फीचर्स मिल जाते हैं और दोस्तो होंडा SP 125 जो की काफी अच्छी बाइक है लेकिन रेडर 125 के लॉंच होने के बाद इसकी सेल्स पर काफी असर हुआ है इसलिए अब होंडा अपनी SP 125 को न्यू फीचर्स और न्यू लुक के साथ लॉंच करने व जिटल मीटर कंसोल मिलेगा जिसमें Bluetooth connectivity का फीचर भी मिलेगा और दोस्तो इसके तीसरे अपडेट की बात करें तो इसमें new colors होंडा ओफर करने वाली है और साथ में new design के body graphics भी new SP 125 में मिलेंगे बाकी changes की बात करें तो split seat, mobile charging port, riding modes जैसे काफी सारे features भी इसमें मिलेंगे अगर बात करें engine की तो new SP 125 में 124.7cc का single cylinder 4 stroke 2 valve F5 BS6 engine मिलेगा जिसमें 10.46 BHP की power मिलेगी और 10.2 Nm का maximum torque मिल जाएगा दोस्तों tires और braking की बात करें तो front में 80 by 100 का 18 इंच का tubeless tire और rear में 90 by 90 का 18 इंच का tubeless tire मिलेगा और काफी अच्छी braking भी new SP 125 में मिलने वाली है इसके front में 240 mm का disc brake और rear में 130 mm का drum brake मिलेगा और दोस्तों इसकी riding quality को और भी जादा अच्छी बनाने के लिए काफी comfortable इसमें suspension मिलने वाली है front में telescopic fork और rear में monoshock suspension new SP 125 में मिलेंगे तो दोस्तों इसकी looks की बात हो गई है features की बात हो गई है अब बात कर लेते हैं इसके launch date की तो new Honda SP 125 इसी साल के festive season में यानि की October में या फिर November में इंडिया में launch हो सकती है और अगर बात करें इसके price की तो दोस्तों इसका action price 90,000 रुपे से start हो सकता है तो दोस्तों ये थे सारे updates new Honda SP 125 के बारे में अगर आपको इस वीडियो में कुछ भी अच्छा लगा हो तो वीडियो को like कर देना, share कर देना और अभी तक आपने इस channel को subscribe नहीं कराए